नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 12 जनवरी 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, दो आर्टिकल्स है, एक तो Governor वर्सेस गवर्नमेंट और दूसरा आर्टिकल है कि मॉन्यूमेंट्स की प्रोटेक्शन कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उससे संबंधित आर्टिकल। तो दो को देखते हैं डिटेल में। तो फर्स्ट आर्टिकल है Governor वर्सेस गवर्नमेंट। आर्टिकल को लिखा है फैजान मुस्तफ़ा जी ने। इनका यह कहना है कि गवर्नर ना तो डेकोरेटिव एम्बलम है और ना ही ग्लोरीफाइड साइफर है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो अपने आप में। तो कुल मिलाकर के बात यह है कि गवर्नर के अपने कुछ रोल्स हैं और उन रोल्स में उनकी डिस्क्रिशन जो है वो लिमिटेड है। ऐसा नहीं कि अपने मन में आए जैसे वो कुछ डिसाइड कर सके। जैसा कि हमें पता है कि हम पार्लियामेंट्री सिस्टम को फॉलो करने वाले डेमोक्रेसी हैं, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम में तो सिंपल सी बात है कि भाई गवर्नर जो हैं वो गवर्नर हो या प्रेसिडेंट हो, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस के बेसिस पे काम करेंगे। ठीक है, अब मुद्दा क्या है कि अभी आपको पता है कि मंडे को एक ऐसा इंसिडेंट हुआ जब तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर और तमिलनाडु के गवर्नर दोनों के बीच में बहुत एक कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन देखने को मिली। ठीक है, तो वो जो सिचुएशन थी ये पहली बार नहीं है, पहले भी हो चुकी है। पर सवाल ये आ जाता है कि गवर्नर जो है ना अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं अगर हम एक स्टेट लेवल की गवर्नेंस की बात करें। ठीक है, जितना आप देखते हो कि जो रोल प्रेसिडेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पे रोल प्ले करते हैं, वैसा ही कुछ मोर और लेस गवर्नर भी अपना रोल प्ले करते हैं। ठीक है, तो फेडरलिज्म को स्ट्रेंथ देने में गवर्नर का रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फेडरलिज्म में आप जानते हो कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो, या फिर कहो कि एक यूनियन को या एक बड़े कंट्री को आप डिवाइड करके रखते हो या फिर छोटे छोटे स्टेट्स मिलकर के एक बड़ा कंट्री बना लेते हैं, राइट। और उनका फिर साथ में जो सेंट्रल गवर्नमेंट है या यूनियन गवर्नमेंट है या फेडरल गवर्नमेंट है उसके साथ मिलकर के काम करना, ये अपने आप में फेडरलिज्म की सक्सेस को शो करता है। तो यहाँ पर हमें पता है कि गवर्नर की अपॉइंटमेंट होती है किसके द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा। और प्रेसिडेंट जो है वो council of minister led by prime minister, इसकी एड एंड एडवाइस के बेसिस पे काम करते हैं, राइट। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो गवर्नर पे कई बार ये एलिगेशंस भी लगते हैं कि भाई ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट के एजेंट है। ठीक है, तो कुल मिलाकर के बात ये आ रही है कि फेडरलिज्म को स्ट्रेंथन करने में गवर्नर और चीफ मिनिस्टर दोनों को एक कॉर्डाइल मैनर में काम करना चाहिए। ठीक है, क्योंकि गवर्नर जब कभी भी अपनी, कहते हैं ना कि जब अपनी पोस्ट को आ, कहते हैं ना कि ऑक्यूपाई करते हैं, या फिर आई कहो कि जब वो पोस्ट पे आते हैं, गवर्नर की पोस्ट पे कोई भी इंडिविजुअल, तो उनको ओथ जो दिलाई जाती है वो होती है preserving, protecting and defending the constitution. तो ये जो काम है ये काम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एक गवर्नर के लिए। ठीक है जी, तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो चीफ मिनिस्टर हो या फिर गवर्नर हो, उनको साथ में मिलके काम करना चाहिए। अब देखो बात ऐसी है कि एक गुड गवर्नर किसको माना जाता है। देखो एक गुड गवर्नर वो है जो कि पॉलिटिक्स से हट करके, राजनीति से हट करके अपना काम करे, क्योंकि गवर्नर जो है वो एक स्टेट के हेड होते हैं और एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है गवर्नर अपने आप में।
1937 में government of India act of 1935 के बेसिस पे जो इलेक्शंस हुए थे ना, उनमें कांग्रेस को जीत हासिल हुई थी प्रोविंशियल लेवल की अगर बात करें तो सात प्रोविंसेस में गवर्नमेंट स्टैब्लिश की थी कांग्रेस ने। और कांग्रेस ने जब अपनी सरकार बनाई ना, तो उसके पहले साफ साफ ये कहा था कि हम सरकार तभी बनाएंगे जब ये जो ब्रिटिश गवर्नर्स अपॉइंट किए जा रहे हैं अलग अलग प्रोविंसेस में, एग्जैक्टली वैसे जैसे आज के टाइम पे गवर्नर्स हैं वैसे उस टाइम पे प्रोविंसेस हुआ करती थी स्टेट की जगह, तो उनमें जो गवर्नर्स थे बोलो वो हमारे डे टू डे फंक्शनिंग में बीच बीच में इंटरप्शन नहीं करेंगे, ठीक है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो ये जो कांग्रेस के द्वारा जो मिनिस्ट्रीज बनाई गई थी प्रोविंसेस में 1937 इलेक्शन के बाद में, तो इसमें ये कंडीशन थी कि भाई गवर्नर जो हैं, जो ब्रिटिश गवर्नर्स अपॉइंट किए जा रहे हैं इन अलग अलग प्रोविंसेस में, तो बोलो वहाँ पर कोई ऑब्जेक्शन या फिर कोई अपनी मनमानी ना करे गवर्नर, ठीक है। ऐसा नहीं कि जो स्मूथ फंक्शनिंग हो उसमें अड़ंगे लगाने लग जाए गवर्नर। तो यही चीज़ हमने कंटिन्यू की अभी भी इंडिपेंडेंस के बाद में। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो गवर्नर का काम वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेबिलिटी को इंश्योर करना है, ना कि एक तरीके से ऐसे काम करना जिसमें वो अपनी डिस्क्रिशन, अपनी मन की हिसाब से कुछ डिसीजन लें और उसकी वजह से फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और गवर्नर के बीच में कोई इशू क्रिएट हो, ऐसा अवॉइड करने के ऊपर काम करना चाहिए। अब देखो गवर्नर की क्या पोजीशन है, क्या मतलब हाउस को एड्रेस करने का इशू आ रहा है, वो हम समझते हैं। देखो अगर गवर्नर की बात करें तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का ये इंटीग्रल पार्ट होगा। इस मतलब कि अगर बाई कैमरल सिस्टम है, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली दोनों हैं, तो जब कभी भी कोई भी लॉ बनाया जाएगा ना उस पर्टिकुलर स्टेट जिसमें बाई कैमरल सिस्टम है, तो दोनों हाउसेस से बिल पारित होकर के फिर गवर्नर के पास जाएगा और गवर्नर जब उस पर्टिकुलर बिल को साइन कर देंगे तब वो एक्ट बनेगा। इसका मतलब इंटीग्रल पार्ट हो गया। और यूनिकैमरल है तो विधानसभा से बिल पारित हुआ, विधानसभा मतलब लेजिस्लेटिव असेंबली, और उसके बाद में फिर गवर्नर की एसेंट मिल गई तो काम बन गया, एक्ट बन जाएगा। अब देखो होता क्या है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर आर्टिकल 176 क्लॉज 2 सब क्लॉज बी के बेसिस पे क्या लिखा हुआ है कि जब कभी भी किसी भी कैलेंडर ईयर का फर्स्ट सेशन जब बुलाया जाएगा तो उसको गवर्नर जो है वो एड्रेस करेंगे, ठीक है जी। अब गवर्नर जब एड्रेस करते हैं तो ये अपने आप में कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है उनके ऊपर कि एड्रेस करना चाहिए, ठीक है। और कॉन्स्टिट्यूशन में साफ साफ लिखा हुआ है कि गवर्नर के पास में यहाँ पर कोई डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है कि हाँ भाई कि असेंबली को बुलवा करके फिर उसमें वो सेशन में अपना स्टेटमेंट देंगे कि नहीं, उनको फर्स्ट सेशन को एड्रेस करना होता ही है, ठीक है। और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का मतलब आप जानते हो, और जिसमें executives are responsible to judici-, executives are responsible to legislature. तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो वहां पर यहाँ पर एग्जीक्यूटिव्स को अपना एक मेमोरेंडम शो करना होता है। देखो जब कभी भी फर्स्ट सेशन जब आता है ना किसी भी, अब जैसे अभी का जो सेशन स्टार्ट हो रहे हैं अलग अलग जगह पे, ठीक है, पार्लियामेंट में भी स्टार्ट होगा, तो कुल मिलाकर के ये बजट सेशन स्टार्ट हो जाता है इसको, ये अगर हम बोले तो। अब इसमें क्या है कि गवर्नर जो है वो पूरे आने वाले एक साल का, जैसे 2023 का जो है वो पूरा ब्यौरा वहां पर रजिस्टर करेंगे, शो करेंगे कि भाई किस तरीके से आगे आने वाले एक साल में जो है वो काम होगा, ठीक है। और वो गवर्नमेंट का एजेंडा होता है कुल मिलाकर के। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो वो council of minister led by chief minister के द्वारा बनाया हुआ परफॉर्मा होता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि फर्स्ट सेशन को एड्रेस करना गवर्नर का काम है, और गवर्नर जब एड्रेस करते हैं तो उसमें उनको प्रॉपर एक लेटर बना करके दिया जाता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के द्वारा कि भाई ये हमारी पॉलिसीज रहने वाली आने वाले एक साल में, ठीक है जी। तो ये हो गया article 176 clause B sub clause clause two sub clause B. इसके अलावा पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का हमने बेसिक स्ट्रक्चर के तौर पे यूज़ किया हुआ है ही। तो इसमें क्या है, हम अगर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 174 के बेसिस पे देखें तो उसमें यह है कि गवर्नर जो हैं उनको ये पावर दी हुई है कि वो टाइम टू टाइम असेंबली को मीटिंग के लिए बुला सकते हैं, ठीक है। अब ये मीटिंग कब होगी कि दो जो मीटिंग है ना कंसेक्यूटिव मीटिंग्स, उनके बीच में मैक्सिमम सिक्स मंथ्स का गैप रह सकता है, छः महीने से ज़्यादा नहीं रह सकता। तो इसका मतलब छः महीने के अंदर अंदर आपको मीटिंग बुलानी होगी, समझ गए। मान लो कि लास्ट मीटिंग जो हुई वो आज अगर करते हो तो फिर छः महीने बाद में, मतलब आप नेक्स्ट जो मीटिंग बुलाओगे ना, नेक्स्ट जो सेशन बुलाया जाएगा वो छः महीनों के अंदर अंदर बुलाना पड़ेगा। तो ये एक सिस्टम वहाँ पर रहता है। अब देखो होता क्या है कि गवर्नर को जिस तरीके से भी सेशन को एड्रेस करना होता है, ठीक है, तो उस टाइम पर गवर्नर का यहाँ पर कोई रोल नहीं आता कि भाई क्यों उस सेशन को बुलाया जा रहा है, क्योंकि गवर्नर जब समन करेंगे ना उस सेशन को, मीटिंग जो भी बुलाई जा रही है समन करना, तो उसमें आप देखो कि गवर्नर जो है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एडवाइस के बेसिस पे ही एक्शन लेंगे, ठीक है। इस बात को लेकर के एक इशू आया था अरुणाचल प्रदेश में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने उस पर्टिकुलर मुद्दे पर अपना एक स्टेटमेंट दिया। केस था नबम रेबिया 2016 का ये केस था। इस केस में वहां पर गवर्नर थे अरुणाचल प्रदेश के जेपी राजखोवा। तो उन्होंने क्या कहा कि सेशन को एडवांस करना, मतलब बिना किसी चीफ मिनिस्टर की एडवाइस के, बिना एडवाइस चीफ मिनिस्टर की एडवाइस के अगर वहां पर गवर्नर अपने हिसाब से ही समन कर लेते हैं किसी भी सेशन को, तो बोले ये कहीं ना कहीं ज्यूरिसडिक्शनल क्रॉस ओवर है, ठीक है। तो यहाँ पर चीफ मिनिस्टर जब एडवाइस देना तभी गवर्नर वहां पर सेशन को कन्वीन कर सकते हैं, सेशन को समन कर सकते हैं, ठीक है, मीटिंग को बुलवा सकते हैं। तो ऐसे में गवर्नर मीटिंग को कब बुलाएंगे ये किस पे डिपेंड हो गया, ये council of minister led by chief minister की एड एंड एडवाइस के बेसिस पे चलेगा, ठीक है जी। अब ये जो लेटेस्ट मुद्दा है तमिलनाडु वाला, वो क्या है जी कि गवर्नर ने जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा दिया हुआ, गवर्नमेंट मतलब council of minister led by chief minister के द्वारा जो एड्रेस दिया था ना, पूरा स्पीच दिया था, उसको मतलब एक तरीके से बोलने से मना कर दिया कि मैं एड्रेस नहीं करूंगा, मतलब या फिर अपने तरीके से मॉडिफाई करने की कोशिश की। ऐसा पहली बार इंसिडेंट नहीं है। 1967 में राजस्थान के गवर्नर थे संपूर्णानंद, उन्होंने भी किया था, ठीक है। फिर उस उसके बाद में Yogendra Singh Yogendra Singh Hada versus state of Rajasthan 1967 case जो था, उसमें राजस्थान हाई कोर्ट ने ये कहा था कि अगर गवर्नर को ये लगे कि भाई अगर किसी भी एड्रेस, कोई भी स्पीच अगर लिख करके दिया गया है उनको और फिर वह एड्रेस कर रहे हैं हाउस को, तो उनमें से अगर उनको कोई कंटेंट ऐसा लगे कि मेरे को ये बोलना ठीक नहीं लग रहा, तो वो अपने हिसाब से उसको आ, आ, कहता ना कि सब साइड कर सकते हैं, हटा सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में एक और मुद्दा आया 1965 में, ठीक है, जब बंगाल के उस टाइम के गवर्नर हुआ करते थे पद्मजा नायडू, तो उन्होंने असेंबली को बिना सेरेमोनियल एड्रेस दिए ही छोड़ के और चले गए थे, ठीक है। मतलब ये कि उन्होंने बोलना शुरू किया, ठीक है, पद्मजा नायडू जी ने, और फिर बोला कि आप लोग silence silence permit me to address, मुझे बोलने का मौका दो। पर इस बात को जो हाउस के मेंबर्स थे उन्होंने इग्नोर कर दिया। इतने में उन्होंने अपना एड्रेस वहीं पे असेंबली के जो स्पीकर की जो टेबल थी वहीं छोड़ दिया और निकल लिए। फिर उसके बाद में स्पीकर वहां पर आकर बोलते हैं कि जो भी गवर्नर का एड्रेस था वो गवर्नर, ऑनरेबल गवर्नर जो है उन्होंने वहां पे छोड़ दिया है। इसका मतलब क्या हुआ कि गवर्नर ने अपने मुंह से तो वो एड्रेस नहीं बोला, पर वो एड्रेस जो था उसको शुरू करके और छोड़ दिया बीच में। तो बोले इस चीज़ को कोई प्रॉब्लम वाली कंडीशन में नहीं देखा जाएगा। और मुद्दा पहुंचा है कहाँ पे, कलकत्ता हाई कोर्ट में फिर, है ना। और आप देख सकते हो केस का नाम है अंदुल गफूर हबीबुल्ला। बी एन बनर्जी जो थे कलकत्ता हाई कोर्ट के जस्टिस उस टाइम पे, उन्होंने ये कहा कि आर्टिकल 176 में ये चीज़ मैंडेटरी है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है कि जब कभी भी नया सेशन बुलाया जाए, कौन सा साल का पहला सेशन, तो उसको गवर्नर जरूर अपना एड्रेस डिलीवर करेंगे, उसमें वो मना नहीं कर सकते। पर हाँ, अगर वो डिलीवरी स्टार्ट हो गई और फिर उसके बीच में अगर उन्होंने छोड़ दिया तो इसका मतलब वो इर्रेगुलरिटी है, ना कि इलीगैलिटी। इसका मतलब कॉन्स्टिट्यूशन की ऑब्लिगेशन को गवर्नर ने फॉलो तो किया, ठीक है, पद्मजा नायडू जी जो थे उन्होंने आया अपना एड्रेस स्टार्ट किया पर बीच में छोड़ के चले गए, तो वो इर्रेगुलरिटी है ना कि इलीगैलिटी। तो कुल मिलाकर के बात ये कह दी कि यहाँ पर मुद्दा कॉन्स्टिट्यूशन के वायलेशन का है ही नहीं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी तो उन्होंने फॉलो की है। तो ऐसे में सेक आर्टिकल 212 के तहत, आर्टिकल 212 के तहत इस प्रोसीडिंग को कहीं पर भी कोर्ट में चैलेंज करने का कोई अधिकार नहीं बनता है। तो कुल मिलाकर के बात क्या आ गई कि गवर्नर अगर अपने एड्रेस को स्टार्ट करके बीच में छोड़ भी दें तो भी वो उनकी ऑब्लिगेशन जो है वो फुलफिल होती हुई कंसिडर की जाती है। ठीक है जी। फिर बात आती है वेस्ट बंगाल के एक दूसरे गवर्नर रहे हुए हैं, ठीक है, धर्मवीरा, उनके द्वारा उन्होंने भी क्या किया था, गवर्नमेंट के द्वारा उस टाइम पर आप देखो फर्स्ट यूनाइटेड फ्रंट गवर्नमेंट बनी थी बंगाल में, तो उसके द्वारा गवर्नमेंट के द्वारा वो एड्रेस बना करके दिया फॉर्मेट में, पर उन्होंने कुछ पोर्शन जो था वो कर दिया स्किप, ठीक है, छोड़ दिया कि भाई मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ इस चीज़ को लेकर के। तो केस में भी ये कंसिडर किया गया था कि भाई इस तरीके से वो आ, आ, मतलब अपने मन से किसी भी स्पीच एड्रेस में से कोई कंटेंट हटा सकते हैं कि नहीं हटा सकते। तो भाई बात ऐसी है कि कलकत्ता हाई कोर्ट ने ये कहा था कि गवर्नर ने जो डिसीजन लिया कि उनको जो चीज़ ठीक नहीं लगी वो चीज़ उन्होंने स्पीच में बोलने से मना कर दिया, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और यहां तक कहा कि कलकत्ता हाई कोर्ट ने कि गवर्नर के पास में यह अधिकार है कि वो इररिलेवेंट पोर्शन को या तो ना पढ़ें या डिलीट कर दें। तो ये चीज़ क्या हो गई कुल मिलाकर के कि गवर्नर को यहां पर डिस्क्रिशन इस चीज़ का दिया है कि भाई आप स्पीच देते टाइम पर कुछ कंटेंट को अगर आप छोड़ना चाहो तो छोड़ सकते हो, समझ गए। अब पॉइंट यहां पर ही आता है कि एक तो मतलब जो हमें क्लैरिटी लेकर के आनी है कि गवर्नर पे ऑब्लिगेशन है कि वो एड्रेस ज़रूर करेंगे, ठीक है, असेंबली का जो भी सेशन स्टार्ट होगा फर्स्ट कैलेंडर सेशन, तो उसको, ठीक है जी। दूसरी बात अगर की जाए तो उस एड्रेस में कोई ज़रूरी नहीं है कि उनको जो बात कही गई है वो पूरी ऐसे कैसे एज इट इज़ डिलीवर करें। उनको कोई बात यूँ लगे कि उनकी पोजीशन के के अगेंस्ट में है या वो कंफर्टेबल नहीं, कंफर्टेबल का मतलब उनकी पोजीशन के अकॉर्डिंग ठीक काम नहीं है, तो उस केस में वो फिर अपने उस पोर्शन को उस एड्रेस में से रिमूव भी कर सकते हैं, ठीक है जी। कुल मिलाकर के ये तरीका यहाँ पर बताया जा रहा है। अब बात आती है कि देखो जब कभी भी गवर्नर एड्रेस करता है ना किसी भी हाउस को, तो वो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, क्योंकि उन पे वो ऑब्लिगेशन है। ऑब्लिगेशन क्या है कि जी बात ऐसी है कि आपको एड्रेस तो करना है ही, और एड्रेस क्यों करना है, क्योंकि आने वाले एक साल में गवर्नमेंट के क्या प्लान पॉलिसीज होने वाले हैं उनका एक कच्चा चिट्ठा होता है, एक फॉर्मेट होता है वो, ठीक है, जो फर्स्ट एड्रेस किया जाता है गवर्नर के द्वारा। तो कुल मिलाकर के गवर्नमेंट की क्या पॉलिसीज हैं उन चीज़ों के बारे में बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है जी। अब बात आती है कि क्या यहाँ पर सोल्यूशन हो सकता है। देखो अगर हम देखें ना तो 1829 में जो आप कह सकते हो कि ब्रिटिश सिस्टम जो चल रहा था उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो गवर्नर को अपना स्पीच पूरा पढ़ना चाहिए, क्योंकि वो गवर्नमेंट का स्टेटमेंट होता है जिसमें ये पता पड़ता है कि गवर्नमेंट आने वाले एक साल में क्या करने वाली है। ठीक है, अब आपको पता है ब्रिटेन में तो मोनार्क है, हमारे यहाँ पर तो हम तो रिपब्लिकन कंट्री हैं। ठीक है, तो रिपब्लिक्स में तो क्या होता है, जो हेड ऑफ द स्टेट है उनका इलेक्शन होता है, वहाँ पे मोनार्की है, बट वो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है। तो कुल मिलाकर के मोनार्की भी वहाँ की सेरेमोनियल ही है। जिस तरीके से हमारे प्रेसिडेंट हैं या फिर स्टेट लेवल पे गवर्नर्स है ना, उसी तरीके से यूके में मोनार्क है। ठीक है जी, ब्रिटिश मोनार्क है। तो उनका यहाँ पे कोई इस तरीके से नहीं है कि उनकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है कुछ और है। जो कुछ भी स्टेटमेंट दिया जाएगा वो गवर्नमेंट का स्टेटमेंट होगा। दूसरी तरफ अगर देखें तो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ अथॉरिटीज़ में एक इंडिविजुअल जिनका नाम है आइवर जेनिंग्स, उन्होंने भी ये कहा था कि जब कभी भी गवर्नर या फिर किंग, वहां पर तो किंग की बात आएगी, हमारे यहाँ पर प्रेसिडेंट, अगर किंग कोई भी एड्रेस देता है तो वो कैबिनेट गवर्नमेंट की अप्रूव का स्टेटमेंट रहेगा। इसका मतलब वो जो स्टेटमेंट्स हैं वो सारे के सारे किसके द्वारा दिए जा रहे हैं, गवर्नमेंट के द्वारा। तो यहाँ पर बोला यही चीज़ आ जाती है कि कैबिनेट ऑफ स्टेट गवर्नमेंट, उसके द्वारा जो भी एड एंड एडवाइस दी जा रही है गवर्नर को, उसको प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूशनल मैनर में हमें फॉलो करना चाहिए, उसमें गवर्नर के ऊपर कोई लोड नहीं है। ठीक है जी। इसके अलावा अगर देखा जाए तो सवाल ये आता है कि गवर्नर को हमने ये बोला, जैसे कलकत्ता हाई कोर्ट की बात करें तो उसमें क्या बोला गया कि गवर्नर जो है वो चाहे तो किसी पोर्शन को लेकर के अगर अनकंफर्टेबल हैं तो वो रिमूव कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, पढ़े नहीं उसको अपने एड्रेस में। तो सवाल ये है कि वो अगर एड्रेस में उसको डिलीट करें या उस एड्रेस को अमेंड करते हैं अपने हिसाब से, तो क्या चीफ मिनिस्टर पे ऑब्लिगेशन है कि भाई गवर्नर ने जो कह दिया वो मानना पड़ेगा? तो इसका आंसर है नो। चीफ मिनिस्टर उसको माने या ना माने वो उनकी चॉइस है। अब मान लो कि गवर्नर ने अपनी तरफ से स्पीच दे दिया, अब स्पीच देने के बाद में फिर बाद में देखो उस स्पीच पे डिबेट होता है। क्यों होता है? क्योंकि सीधी सी बात है, गवर्नमेंट का पूरा एजेंडा है एक साल का, उस पर ही तो बात, उस वही तो गवर्नर ने वहाँ पे रिप्रेजेंट किया और उसी पे फिर डिबेट होती है और फिर उसके बाद में थैंक्स मोशन आती है। अब थैंक्स मोशन में क्या होता है कि गवर्नर के स्पीच के बाद में अगर थैंक्स मोशन पारित हो गया, इसका मतलब गवर्नमेंट के द्वारा जो अपनी पॉलिसीज लाने वाले हैं, जो काम करने का तरीका है आने वाले एक साल में, उसको हाउस का अप्रूवल मिल जाएगा कि गवर्नर जी ने ये बात कह दी और ये बात फाइनल होगी, चलो अब टेंशन खत्म। पर सवाल ये आ रहा है कि गवर्नर तो स्पीच में अपने हिसाब से चेंजेस लाना चाह रहे हैं और वो चेंजेस अगर लाए जा रहे हैं तो चीफ मिनिस्टर अगर उनको नहीं मानेंगे तो इसका मतलब तो क्या हुआ कि वहां पर अगर गवर्नर के स्पीच के स्पीच को थैंक्स मोशन में कॉन्फिडेंस नहीं मिला, मेजोरिटी का सपोर्ट नहीं मिला, इसका मतलब सरकार को सपोर्ट नहीं मिला, क्योंकि गवर्नर ने किसका, किसकी तरफ से स्पीच दिया था, गवर्नमेंट की तरफ से, इसका मतलब तो सरकार को रिजाइन करना पड़ेगा।
तो पॉइंट यहां पर क्या आ रहा है कि चीफ मिनिस्टर गवर्नर के द्वारा जो भी एड्रेस देना होता है उसमें अगर गवर्नर ने कोई अपने हिसाब से अपने डिस्क्रिप्शन में कोई चेंजेस किए तो उसको अगर चीफ मिनिस्टर रोकना चाहेंगे ना तो अपने ही पैरों पे कुल्हाड़ी मार देंगे। क्यों? क्योंकि वहां पर मुद्दा आ जाता है मेजोरिटी का, क्योंकि अगर चीफ मिनिस्टर के पास मेजोरिटी है तो गवर्नर का जो स्पीच है वो डेफिनेटली thanks motion में पास हो जाएगा, ठीक है जी। पर यहाँ पर तो गवर्नर और चीफ मिनिस्टर में ही कॉन्फ्लिक्ट आ गया और चीफ मिनिस्टर ये चाहें कि मैं तो गवर्नर की बात को बिल्कुल रिजेक्ट करता हूँ और वहाँ पर फिर वोटिंग करवा दी और वोटिंग करवा करके ये अपने अपने ही लोगों को बोल दिया कि मेरे पास मेजोरिटी है, गवर्नर की बात को आप कैंसिल कर दो, तो चीफ मिनिस्टर जो है वो अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार देंगे कि नहीं, क्योंकि गवर्नर की को thanks motion में एक सपोर्ट मिलना था वो अगर कैंसिल हो गया तो गवर्नर तो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर वो तो पाँच साल कंप्लीट करके जाएंगे, पर सरकार गिर जाएगी चीफ मिनिस्टर साहब की। तो ऐसे में ये करना कहीं ना कहीं रिस्की हो जाता है चीफ मिनिस्टर के लिए, ठीक है। ऐसा पहले हो चुका है, चीफ मिनिस्टर ऐसा पहले मतलब इस तरीके से सिचुएशन नहीं बनी, पर हाँ ऐसा पहले हो गया है कि गवर्नर के स्पीच के बाद में जो thanks motion है उसमें सपोर्ट नहीं मिला और हाउस के फ्लोर पे जब वोटिंग हुई तो वहां पर चीफ मिनिस्टर जो है वो माइनॉरिटी में चले गए, सरकार गिर गई, ठीक है। वो कब होता है? जब मान लो किसी भी सरकार के चीफ मिनिस्टर बने, किसी भी पार्टी के चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं और उन्होंने अपनी तरफ से गवर्नर के स्पीच को पास करवाने के लिए वोटिंग करवा दी। वोटिंग करवाने के बाद पता पड़ा कि वोटिंग में गवर्नर के स्पीच को सबने सपोर्ट नहीं किया, ज़्यादातर ने गवर्नर के स्पीच को ओपोज कर दिया। ऐसे में फिर किसकी मतलब किसका कॉन्फिडेंस डाउन गया? सरकार का। इसका मतलब सरकार को क्या करना पड़ेगा? जगह छोड़नी पड़ेगी। ये नो कॉन्फिडेंस मोशन का प्रोविजन हो गया यहाँ पे। तो ऐसे में चीफ मिनिस्टर गुरनाम सिंह पंजाब के 1967 में इसी तरीके से रिजाइन करना पड़ा था और यूपी के chief minister C M C B Gupta, इनको भी अपना इस तरीके से काम करना पड़ा। तो कुल मिलाकर के बात ये आ रहा है कि यहाँ पर गवर्नर की अगर बात करें तो गवर्नर के पास में कोई डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है कि वो अपने हिसाब से एड्रेस को एडिट करें, क्योंकि गवर्नर अगर अपने मनमाने तौर पर अगर स्पीच को या एड्रेस को चेंज करते हैं, इसका मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के द्वारा बनाया हुआ जो फॉर्मेट था या जो भी एड्रेस था उसमें गवर्नर ने अपने हिसाब से चेंज कर दिया और उसको अगर पारित कर दिया जाता है तो फिर बाद में ऑपोजिशन रूलिंग स्टेट्स हैं वो रिस्क में आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर गवर्नर किसके द्वारा अपॉइंटेड है? सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट में कौन है? बीजेपी। तो एक तो इस तरीके से इशू अटक जाएगा। दूसरी चीज़ कि जो कोई भी चीज़ गवर्नर को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के द्वारा एड एंड एडवाइस के तौर पे दी गई है उसको एज it is उनको फॉलो करना होता है, क्योंकि यहाँ पर डिस्क्रिशन जो है वो कुछ ही कंडीशंस में ही अवेलेबल है गवर्नर के पास में, हर जगह पे डिस्क्रिशन नहीं एप्लीकेबल है। तो कुल मिलाकर के गवर्नर के पास में ये पावर नहीं है। और अगर गवर्नर चेंज कर देते हैं और चीफ मिनिस्टर वहां पर ये करवा देते हैं कि हाँ जी मैं तो बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करता हूं, तो सरकार उनकी खुद की गिरती है, और सरकार गिरती है तो गवर्नर तो भैया उनकी पोस्ट तो सेफ है, नुकसान में कौन चला गया? Chief minister. तो ऐसे में गवर्नर के पास ऐसी कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो अपने एड्रेस को एडिट कर सकें, ठीक है जी। तो ये मुद्दा आ गया कुल मिलाकर के। फिर बात आती है गवर्नर को कैसे काम, देखो गवर्नर जो है वो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली पोजीशन पे काम कर रहे हैं, ना कि वो एक रूलर हैं। यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से चीफ मिनिस्टर और गवर्नर्स दोनों को मिलकर के कोऑर्डिनेटेड मैनर में काम करना ज़रूरी है, ठीक है जी। और यहाँ पर गवर्नर की जो अथॉरिटी है वो भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होनी चाहिए, तो गवर्नर जो है अपनी अथॉरिटी को ओवर एक्सरसाइज भी नहीं करें, ये मुद्दा यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। तो ये पॉइंट थे, आगे चलते हैं। अब आपको एक काम करना है, गवर्नर से रिलेटेड जो भी इश्यूज हैं उनके बारे में आपको जो भी इंडियन पॉलिटी की बुक रेफर कर रहे हो ना उसको एक बार देख लेना, ठीक है। जैसे गवर्नर के साथ और गवर्नर की पोस्ट के क्रिटिसिज्म क्या है, ठीक है, सरकारिया कमीशन, पुंछी कमीशन, इनकी रिकमेंडेशंस क्या हैं वो थोड़ा देख लेना, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन पे बेसिस पे सीधा मेंस में क्वेश्चंस भी आते हैं और प्रीलिम्स तो आपको पता ही है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आर वैनिशिंग मॉन्यूमेंट्स, आर्टिकल को लिखा है विवेक देबरॉय जी ने। इनका ये कहना है कि अगर मैं किसी से सवाल पूछूं कि बारह खंबा सिमेट्री जो है वो कहाँ है, तो सबसे पहला सवाल तो ये है कि बारह खंबा सिमेट्री के बारे में कोई जानता भी है कि नहीं। दूसरा ये कि क्या आज उसको कोई ढूंढ के दे सकता है, तो आंसर है नो, दूर दूर तक पता ही नहीं पड़ेगा। देखो मॉन्यूमेंट्स बेसिकली क्या होता है, एक मेमोरियम होता है याददाश्त के लिए, जो भी आप कह सकते हो कि पुरानी बनी हुई बिल्डिंग्स हैं, कोई भी प्लेस हो सकती है, टॉम्ब हो सकता है, ब्यूरियल हो सकते हैं, उनको हम सजा संजो करके रखते हैं क्योंकि ये हमारा पास्ट है और आज जो हम कुछ भी करके जा रहे हैं उनको भी प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए आने वाले टाइम पर, जिससे कि आज के प्रेजेंट के इम्पैक्ट्स को फ्यूचर में याद रखा जा सके या फिर उनको समझा जा सके। तो बारह खंबा सिमेट्री बेसिकली दिल्ली में है, ठीक है जी, पर आज के टाइम पर इसको ढूंढना बहुत ही मुश्किल है, साफ है एकदम। इतना ज़्यादा डेवलपमेंट का काम कर दिया कि ये इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट्स भी गायब हो रहे हैं। अच्छा, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है इनकी टेक केयर करने की? Archaeological survey of India. So overall अगर देखें तो 2022, 15 जून 2022 को पार्लियामेंट में एक रिपोर्ट सबमिट की गई। रिपोर्ट सबमिट करने वाली कमेटी का नाम है राज्यसभा की standing committee on Rajya Sabha committee standing committee on transport tourism and culture. उस रिपोर्ट के हिसाब से, उस रिपोर्ट का थ्री ट्वेंटी फोर्थ रिपोर्ट है, ये तीन सौ चौबीसवीं रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट में क्या बोला कि इस रिपोर्ट में फोकस किया गया अनट्रेसेबल मॉन्यूमेंट्स, वो मॉन्यूमेंट्स जो कि अभी पता ही नहीं है कि कहाँ गायब हो गए, ठीक है जी। तो देखा जाए तो इस रिपोर्ट में क्या लिखा है कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर में एक अथॉरिटी है जिसका नाम है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। उसकी ये ड्यूटी है कि एंशिएंट कल्चरल हेरिटेज, चाहे वो टेंजिबल हो जिसको टच करके हम महसूस कर सकें, या इनटेंजिबल हो जो कि परफॉर्मिंग आर्ट्स होती हैं, उनकी बात करें तो उनकी प्रोटेक्शन करने की ड्यूटी मिनिस्ट्री की है, ठीक है जी। और ऐसे में मिनिस्ट्री जो है वो जितने भी सेंट्रली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स हैं इनकी प्रोटेक्शन करेगी, किसके through? Archaeological survey of India के द्वारा। और स्टेट लेवल के जो प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स हैं वो स्टेट गवर्नमेंट्स करवाएंगी अपने लेवल पे। अब देखो इस रिपोर्ट में ये बताया गया कि तीन हज़ार छः सौ तिरानवे के लगभग सेंट्रली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स हैं और 4508 के लगभग स्टेट प्रोटेक्टेड, प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स हैं। तो 3693 जो है ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? कल्चरल मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, इसके अंडर में कौन काम कर रहा है? आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, वो प्रोटेक्शन दे इन मॉन्यूमेंट्स को। पर 2013 की एक रिपोर्ट को अगर हम हाईलाइट करके देखें ना, तो कैग की रिपोर्ट है, रिपोर्ट का नाम है performance audit of preservation and conservation of monuments and antiquities, जो कि 2013 में सबमिट हुई थी। इसमें बताया कि 92 के लगभग मॉन्यूमेंट्स हैं वो तो परमानेंटली मिसिंग है, और जब उनको ढूंढना शुरू किया तो उनमें से 24 तो ऐसे मॉन्यूमेंट्स हैं जिनको रीडिस्कवर करना ही मुश्किल हो रहा है, अभी तक भी नहीं पता है कि वो मॉन्यूमेंट्स गए कहाँ, क्योंकि उनको टाइम पे प्रोटेक्शन नहीं मिली। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की। तो बोले ये ध्यान रखने वाली बात है। अब ये जो बारह खंबा सिमेट्री है ना, इसकी अगर बात करें तो बारह खंबा मतलब ट्वेल्व पिलर्स, बारह खंबा, ठीक है ना, हो गया। अब ये बारह खंबा जो है, बारह खंबा सिमेट्री के नाम पर बारह खंबा रोड भी है दिल्ली में। तो बोले ये तुगलक जो इरा था, ठीक है, मेडिवल पीरियड की हम बात कर रहे हैं, बोले उस टाइम की इंपॉर्टेंट सिमेट्री है जो कि फोर्टीन सेंचुरी से अभी तक कंटिन्यू थी, पर अभी एकदम ही गायब हो गई, ठीक है जी। फिर उसके बाद में राइटर बता रहे हैं, हाईलाइट कर रहे हैं कि इसके अलावा कोस मीनार्स, कोस मीनार्स जो हैं वो बहुत सारी बनाई थी शेरशाह सूरी ने। जब ग्रांड ट्रंक रोड बनवाई थी ना, तो उस टाइम पर हर कोस के ऊपर एक मीनार लगाई थी, जैसे आज माइलस्टोन हम लगाते हैं ना रोड पे, उस तरीके से कोस मीनार लगाई थी। और एक, एक क्रोशा, क्रोशा मतलब कोस, कोस में लगभग 2 मील होते हैं, ठीक है ना, लगभग लगभग 3 किलोमीटर बराबर एक कोस होता है, मोटा मोटा अगर मैं बताऊं आपको, क्योंकि एक मील में भी आपको पता है 1.6 किलोमीटर्स होते हैं, तो वो ऐड करोगे तो लगभग थ्री, थ्री ट्वेंटी के लगभग चला जाएगा, 320, राइट। तो ओवरऑल पॉइंट यहाँ पर ये आ रहा है कि माइल्स को शो करने के लिए जिस तरीके से माइलस्टोन यूज़ करते हैं, वैसे उस टाइम पे कोस को शो करने के लिए आप देखते हो कि म-, ये म-, स्टोन यूज़ किया करते थे, मीनार, जिसको कोस मीनार बोला गया। बोला आज के टाइम पर कोस मीनार्स मुजेसर फरीदाबाद और शाहबाद कुरुक्षेत्र वाले रीजन में देखें तो वहाँ पर कोस मीनारें बिल्कुल गायब ही हो गई। क्यों गायब हुई? डेवलपमेंट नाम पर, डेवलपमेंट के नाम पर इन मीनारों को हटा करके रोड बना दिया, कंस्ट्रक्शन कर दिया और ये मीनारें बिल्कुल गायब, ठीक है। ये हरियाणा अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी है, उसके द्वारा 1955 से लेकर अभी तक ये देखा गया है कि बहुत सारे मीनारों को तो बिल्कुल वैनिश कर दिया गया है। तो बोले इस तरीके से प्रोटेक्शन नहीं होगी तो फिर ये लापरवाही जो है वो नुकसान देगी लॉन्ग टर्म में। तो यही चीज़ बताई जा रही है, मोटी मोटी जो चीज़ थी बस इतनी थी, बाकी तो और बहुत सारी बातें बताई हुई है डिस्कशन में, बस ये दो आर्टिकल्स ही थे, देख लेना। Thank you very much.